रिश्ते बनते या टूटते एक दिन में नहीं है, सिर्फ पता एक दिन चलता है। हाय, आज मैं चाहता हूं कि आप लोग इमेजिन करो कि जिस भी group का आप हिस्सा हो उस group तक आप पहुंचे कैसे, वो group बना कैसे और आप उस group का हिस्सा कैसे बने। एक एग्जाम्पल लेते हैं, because class 12 के स्टूडेंट्स हैं। हर कोई पहली बार जब स्कूल गया तो क्या आपका group था? नहीं। क्या आपके दोस्त थे? नहीं। किसी को हम जानते थे? शायद नहीं। ऐसे बहुत सारे नहीं थे उस पे। जैसे आप स्कूल में जाते हैं, लोगों को जानना स्टार्ट करते हैं, उन लोगों के साथ रहना स्टार्ट करते हैं, धीरे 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 आपका एक अलग सेपरेट group बन जाता है। यही चीज आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, Group Formation, कि ये group कैसे फॉर्म होता है, इसके फीचर्स क्या हैं और कैसे इसका प्रोसेस होता है Group Formation का। तो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम Vishal Pandey है, मैं एक साइकोलॉजिस्ट और करियर काउंसलर हूं और मैं psychology पढ़ाता हूं क्लास 11th एंड 12th NCERT। अगर आपको पसंद आता है, hit that like button, share this with your friends and subscribe to this channel and don't forget to press the notification button. So guys, group formation की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले group बना कैसे, उसके तीन फैक्टर्स होते हैं। पहला प्रॉक्सिमिटी। प्रॉक्सिमिटी मतलब कि ऐसे लोग जो आपके आसपास होते हैं उनके साथ ही आपका जनरली ये group बनता है। आसपास होना मतलब प्रॉक्सिमिटी, ठीक है। तो आप जब स्कूल में गए थे तब वहां पर आपके दोस्त बने, तो वो प्रॉक्सिमिटी में आपके लोग आए, जो आपके दोस्त हैं, जो आपका group है, वो ऐसे लोग हैं जो आपके आसपास होते हैं, आपकी सोसाइटी में होते हैं, आपके जहां आप खेलने जा रहे हैं या जहां कोचिंग जा रहे हैं, जिनसे आप कनेक्ट कर रहे हैं, वो लोग आपके फ्रेंड्स होते हैं या वो आपका group होता है। अब ऑनलाइन मीडियम के तौर पे जिनसे हम कनेक्ट करते हैं वो हमारे group का हिस्सा होते हैं। इंडिया और वर्ल्ड में इतनी सारी पॉपुलेशन है, क्या हर व्यक्ति हमारे group का हिस्सा है? नहीं। So proximity comes in number one. Number two in the group formation comes with similarity. अब सोचिए, इसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड कीजिए कि एक बंदा जो एकदम ही आपके ऑपोजिट है, जिसको आप पसंद नहीं करते, क्या आप उसके group का हिस्सा बनेंगे? क्या आप उससे दोस्ती करेंगे? शायद नहीं करेंगे। तो सिमिलैरिटी मतलब कि कुछ ना कुछ धीरे धीरे ओवर द टाइम आपको समझ में आता है कि यार हम दोनों के बीच में कुछ तो कनेक्ट है, मुझे जो चीज़ पसंद है उसको भी वो चीज़ पसंद है, और पसंद होने के कारण आप एक प्लेटफॉर्म पर जाते हो, एक जैसी सोच रखते हो, एक जैसे मस्ती करते हो, और उस कारण से आप धीरे धीरे सिमिलैरिटी के कारण आप कनेक्ट होते जाते हो। सो, किसी भी नए टाइप के group जब बनते हैं तो उसमें similarity comes a very important part होता है सिमिलैरिटी। सिमिलरली जब हम दोस्ती करते हैं तो भी सिमिलैरिटी, जब हम रिलेशनशिप में आते हैं तो भी हमने देखा है शायद कि अगर सिमिलैरिटी है तो वो रिश्ता, वो रिलेशनशिप ज़्यादा अच्छा, स्ट्रॉन्ग और लंबा चलता है। अगर सिमिलैरिटी नहीं है कि यार मुझे बाहर घूमना पसंद है दोस्तों के साथ और अगला जो है वो मुझे बार बार परेशान कर रहा है, क्यों घूम रही है, कहाँ जा रहा है, उनके साथ मत रहे, मेरे साथ रहे, या इस तरीके की डिसिमिलैरिटी अगर आती है तो वो रिश्ते, वो रिलेशनशिप, वो group बहुत ज़्यादा चलता नहीं है। तीसरा जिस कारण से group बनता है वो है common motives and goals. So obvious सी बात है कि जब अलग-अलग लोग आ रहे हैं, एक group फॉर्म कर रहे हैं, उनका एक एजेंडा है, ठीक है, एक ही मोटिव है, तब वो group फॉर्म होता है। सो, जब एक मोटिव है उसमें जैसे लोग जुड़ते जाते हैं सिमिलैरिटी के साथ, सिमिलर माइंडसेट के साथ, अलग-अलग स्पेसिफिक स्किल्स लेकर आते हैं और उस एक पर्टिकुलर गोल के लिए जब कनेक्ट होते हैं तब वो group बनता है। ठीक है, अब ये तो तरीके थे जिसमें group बनना स्टार्ट होता है। अब हम समझते हैं कि Group Formation के स्टेजेस क्या होते हैं, प्रोसेस क्या होता है। ऐसा तो नहीं होता है कि आप पहले दिन ही स्कूल गए और आप एक अच्छे group का हिस्सा बन जाते हो, समय लगता है। तो उस समय में क्या हो रहा होता है वो हम समझने की कोशिश करते हैं प्रोसेस या स्टेजेस के तौर पे। सो टकमैन ने सजेस्ट किया कि इसके बीच में पांच डिफरेंट प्रोसेसेस होते हैं। पहला होता है फॉर्मेशन। सो जब पहली बार लोग मिलते हैं तो वो क्या होता है, फॉर्म करते हैं। उसमें कुछ क्लियर नहीं होता कि कौन क्या करेगा, इस group का क्या एजेंडा है, गोल क्या है, ये सारी चीजें शायद क्लियर नहीं होती। सो सबसे पहले अलग-अलग लोग अलग-अलग जगह से आकर एक जगह पर इकट्ठे होते हैं, स्कूल में, एक क्लास में, ठीक है। तो अगर आप किसी पर्टिकुलर सेक्शन के हो तो उस सेक्शन का आपका एक अच्छा group होगा, दोस्ती उस सेक्शन में ज़्यादा अच्छी होगी, दोस्त उस सेक्शन में ज़्यादा होंगे रादर देन कि और भी सेक्शंस हैं क्लास स्कूल में, इजंट इट? सो सबसे पहले फॉर्मेशन कि एक सेटअप बनाया गया कि ये इतने बच्चे जो हैं वो सेक्शन ए में रहेंगे, इतने बी में रहेंगे, ठीक है, फॉर्मेशन हो गया। अब जैसे ही ये फॉर्मेशन होता है, दूसरा स्टेज आता है जिसे बोलते हैं स्टॉर्मिंग। सो स्टॉर्मिंग स्टेज में क्या होता है, जैसे हम ब्रेनस्टॉर्म करते हैं, बहुत सारी चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं कि क्या चीज़ें हो रही हैं, कैसे होंगी, क्या होगा, कैसे होगा, क्या किस तरीके से होगा, ये सारी चीज़ें स्टॉर्मिंग सेशन में आ जाती हैं। स्टॉर्मिंग में ये डिसाइड किया जाता है कि किसका क्या रोल होगा, क्या एजेंडा होगा। इसमें बहुत बार कंफ्लिक्ट्स भी होते हैं कि कौन क्लास का मॉनिटर कौन होगा, हेड बॉय कौन होगा, ठीक है, आ, कौन फर्स्ट बेंच में बैठेगा, कौन लास्ट बेंच में बैठेगा। ये सारी चीज़ें इनिशियली, इनिशियल कुछ दिनों में डिसाइड होती हैं और इस कारण से कई बार झगड़े भी होते हैं कि नहीं हमें इधर रह, रहना है, हमें इन लोगों के साथ रहना है, हमें नहीं रहना है, मुझे लीड करना है, मुझे क्लास मॉनिटर बनना है, व्हाट एवर इट इज, ठीक। तो यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं और यहाँ पर ये डिसाइड किया जाता है कि कौन किस जगह पर कैसे उस group में पार्टिसिपेट करेगा या रहेगा। जैसे ही ये स्टेज, स्टॉर्मिंग स्टेज खत्म होता है, फिर बनने स्टार्ट होते हैं कुछ नॉर्म्स। सो अगर ये group है तो इस group में इस क्लास के ये ये तरीके होंगे, ये ये नॉर्म्स होंगे इस क्लासेस में। सो मस्ती नहीं करनी है, बदमाशियां कम करनी है, पढ़ाई ज़्यादा <laughs> अच्छे से करना है, जो स्कूल के नॉर्म्स है। ये स्कूल अलग नॉर्म्स बनाता है और हम अपने group में अलग नॉर्म्स बनाते हैं, ठीक है। तो भैया आप, आपको पता है आपके group के नॉर्म्स क्या है, मुझे नीचे कमेंट में आप बता सकते हो कि आपके स्पेशल आपके group के नॉर्म्स क्या हैं, कि क्या करना होता है group में रहने के लिए। तो अगर आपने ये चीज़ फॉलो नहीं करी तो आपको group से निकाल दिया जाएगा। Those are things as norms, ठीक है।
नेक्स्ट स्टेज नॉर्म्स के बाद आता है परफॉर्मिंग। सो परफॉर्मिंग में हम उस चीज को परफॉर्म करते हैं जिस चीज के लिए group बना हुआ है, ठीक है। तो जब हम उसमें परफॉर्मेंस स्टार्ट करते हैं कि यार group बना है, फॉर एग्जांपल जब क्लास बनी थी, क्लास का group बना था, तो उसका एक एजेंडा था कि क्लास में पढ़ाई होनी चाहिए। सो परफॉर्म हो रहा है, पढ़ाई हो रही है। अगर दोस्तों का group बना है कि किसी की खिंचाई करनी है, परफॉर्मेंस हो रही है, मतलब खिंचाई चल रही है, तो वो परफॉर्म हो गया। अगर स्कूल में आपका कोई इवेंट हो रहा है, उस इवेंट के लिए स्पेशली कोई group बनाया गया है, तो उस इवेंट के लिए तैयारी जो चल रही है दैट इज परफॉर्मेंस। तो वो group जब मिल गई है, डिसाइड हो गया कौन क्या करेगा, कौन मैनेजर होगा, कौन नहीं होगा, कौन किसका क्या काम रहेगा, जब ये परफॉर्म करने का बारी आती है तो परफॉर्मेंस में आ जाती है। कई स्टेजेस, कई ग्रुप्स में ये परफॉर्मेंस लास्ट स्टेज होता है। कुछ ऐसे ग्रुप्स स्पेशली बनाए जाते हैं जो किसी पर्टिकुलर इवेंट के लिए बनते हैं, शॉर्ट पीरियड के लिए बनते हैं। उस group में एक लास्ट स्टेज आता है जिसे बोलते हैं एडजर्निंग। तो भैया काम हुआ, अलग अलग हो जाओ, सेपरेट हो गए, ठीक है। तो इसको क्या हम group जब बना रहे हैं तो उसे एडजर्न करना जरूरी होता है क्या? सो ये डिपेंड करता है कि group कैसे बन रहा है। तो एग्जाम्पल class 12th तक आप उस group का हिस्सा थे, अब धीरे धीरे जैसे ही आप class 12 से क्रॉस करोगे तो हर कोई अपने अपने अलग अलग करियर की तरफ, अलग कॉलेजेस की तरफ, अलग कोर्सेज की तरफ जाएगा, तो वहां पर एडजर्निंग स्टेज यहां पर आता है। तो अगर आज की डेट में आपके लेट्स से 15 दोस्त हैं, तो आज से 10 साल बाद ये 15 में से सिर्फ 2 या 3 ही रह जाते हैं। That's, that's the basics of life, this is how life happens, ठीक है। तो करियर डिसीजंस अगर आप लेने वाले हो, so don't take it in in these aspects जो कि एडजर्निंग हो सकता है आगे आने वाले समय पे, ठीक। क्योंकि आप, आप जितनी नई जगह जाओगे, कॉलेज जाओगे, एक नया group फॉर्म होगा इसी प्रोसेस से, फिर आप जॉब करने जाओगे, एक नया group फॉर्म होगा उसी प्रोसेस से। कई बार इन प्रोसेसेस में ये भी होता है कि हमें इलेवन ट्वेल्थ में ये लग रहा होता है कि नहीं यार मेरे रिलेशनशिप ये तो पूरी लाइफ टाइम चलने वाली है। जैसे ही ये रिलेशनशिप से आप बाहर आते हो, अलग-अलग होते हो, तो कई बार क्योंकि आप दोनों अलग-अलग group का हिस्सा बनते हो, तो उस group में कई बार ऐसा होता है कि चीजें थोड़ी सी डेविएट होने लगती है और नए ग्रुप्स बनने लगते हैं। आप वो नए group आप समझ सकते हो कैसे होते हैं। So these are the stages जहां पे हम group फॉर्म करते हैं या स्टेजेस किस किस तरीके से होते हैं। नाउ हाउएवर, ये जितने हमने स्टेजेस बताए हैं, ऐसा जरूरी नहीं है कि ये स्टेप बाय स्टेप एक के बाद एक ही होंगे। ये कई बार जंबल्ड अप हो जाते हैं, कई बार स्किप हो जाते हैं, कई बार एक साथ हो जाते हैं। तो ये डिपेंड करता है इंडिविजुअल कंडीशंस पे कि वो group क्यों बन रहा है, कैसे बन रहा है, उसका प्रोसेस क्या हो रहा है। तो ये सारी चीजें उस पर डिपेंड करती हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं Group Structure की। So there are 4 different sections of group structure. जब हम Group Structure बन जाता है तो यार group बना है तो group का एक स्ट्रक्चर बनेगा कि क्या होगा, कैसे होगा, क्यों होगा, वो Group Structure पर बात करते हैं। तो there are 4 elements in group structure. Number 1, roles.
सो रोल्स का मतलब ऑब्वियस सी बात है कि कौन क्या टास्क परफॉर्म करेगा। तो एक एग्जाम्पल, अगर स्कूल में एनुअल फंक्शन होने वाला है, उस एनुअल फंक्शन के लिए एक group बना है, तो उसमें ये बात आ जाती है कि कौन क्या परफॉर्म करेगा। ठीक है, तो कोई इवेंट मैनेज करेगा, कोई फोटोग्राफी क्लब में जाएगा, कोई डांसिंग क्लब में जाएगा, तो कौन क्या काम करेगा वो डिजाइन होता है। हर किसी को एक स्पेसिफिक रोल्स मिलते हैं। ठीक है, दूसरा नॉर्म्स। सो जब रोल बन गया, एक group फॉर्म हो गया, उसका एक एजेंडा, एक मोटिव है, तो अब उसके पीछे नॉर्म्स बनाए जाएंगे कि इसमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। ठीक है, तो ऐसा ना हो कि हमने बनाया किसी और चीज के लिए था group और काम कुछ और ही हो रहा है। तो अगर हमारा गोल एजेंडा बन गया है तो उसकी कुछ नॉर्म्स सेट होंगे। सो नॉर्म्स जैसे कॉर्पोरेट नॉर्म्स होते हैं कि आप अपनी कलीग पे लाइन नहीं मार सकते, ठीक है, वरना सेक्सुअल हरासमेंट का केस हो जाता है अगर if if it's not mutual. School में शायद ऐसा नहीं होता, सेक्सुअल हरासमेंट का केस नहीं होता, हरासमेंट का केस हो सकता है, बट कॉर्पोरेट वर्ल्ड में थोड़ा सा ज़्यादा चीज़ें हो जाती है और दोनों तरफ होती हैं। ठीक है, ऐसा नहीं है कि लड़कों के ही ऊपर होती है, लड़कियों के ऊपर भी सेक्सुअल हरासमेंट के केसेस होते हैं और लड़कियां भी छेड़ती हैं। <laughs> Next is status. So status में समझो कि जो डेजिग्नेशन दी जा रही है दैट इज स्टेटस। सो एक टीचर होगा, एक सीनियर टीचर होगा, एक एचओडी होगा, एक प्रिंसिपल होगा। ये जो दिया जा रहा है ये स्टेटस है। अब स्टेटस दो तरीके से बनते हैं, मिलते हैं। ठीक है, पहला एस्क्राइब्ड। एस्क्राइब्ड मतलब सीनियरिटी लेवल पर कि कोई यार group बन रहा है, उसमें ये बंदा जो है वो बहुत सीनियर है, बहुत एक्सपीरियंस्ड है, तो इसको जो है head group, head of the group का स्टेटस दिया जाएगा। ठीक है, दिस इज एस्क्राइब्ड। दूसरा होता है अचीव्ड। तो अचीव्ड में क्या होता है कि एक बंदा है जो बहुत अच्छा काम कर रहा है और काम अच्छा करने के कारण उसका रेगुलर प्रमोशन हो रहा है और उस कारण से उसका स्टेटस चेंज हो रहा है। So status can be termed as designation here. ठीक है, तो किसी भी group में अलग-अलग डेजिग्नेशंस होते हैं, अलग-अलग काम होते हैं लोगों के, और वो दिया जाता है आइदर एस्क्राइब्ड और अचीव्ड के फॉर्म में। And last of element, last element of this is cohesiveness. अब ये कोहेसिवनेस थोड़ा सा समझते हैं अपन डिटेल में। So cohesiveness is a form जहां पर अपनापन होता है उस group में। ठीक है, तो यार अगर आपने देखा हो ना कि ये भाजपा का कोई कट्टर विरोधी है या फॉलोअर है, ये जो कट्टर विरोधी या फॉलोअर वाली पार्ट आती है इसको हम बोलते हैं कोहेसिवनेस। सो कोहेसिवनेस का मतलब ये होता है कि यार दुनिया इधर से उधर हो जाए, मैं इस पर्टिकुलर group को नहीं छोड़ने वाला, मुझे एक्स्ट्रा एफर्ट देना पड़ेगा तो भी मैं उस group के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट दूंगा। मुझे अगर मैं कहीं पर जॉब कर रहा हूं और इतना अच्छा कोहेसिवनेस है लोगों के साथ, उस group के साथ इतना अच्छी बनती है मेरी कि मैं छोड़कर जाने के लिए नहीं सोचूंगा, भले मुझे ज्यादा पैसे मिल रहे हों किसी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में। सो दैट इज कोहेसिवनेस। ठीक है, so these were the four elements of group structure. अब बात ये आती है कि अगर ये कोहेसिवनेस बहुत ज्यादा हो जाए तो, क्या ये हमारे group के ऑब्जेक्टिव्स को या मोटिव्स को फायदा देगा या नुकसान देगा। सो, अगर कोहेसिवनेस है, team मैनेजमेंट, team मेंबर्स के बीच में एक इंटरेक्शन है, इसको ऐसे समझ लो कि वर्क प्लेस के बाद भी जो लोग हैंग आउट करते हैं उनके बीच में कोहेसिवनेस बहुत अच्छा होता है। तो आप वर्क प्लेस में जो अगर आपका वर्क प्लेस group है, ठीक है, या स्कूल में जो आपका group है, उसके बाद आप जिन भी दोस्तों के साथ हैंग आउट करते हो, शाम को मिलते हो जाकर, उनके साथ आपका कोहेसिवनेस बहुत अच्छा हो जाता है। That is cohesiveness. सो अगर ये एक्सट्रीम हो जाए तो कई बार हम ये सोचने लगते हैं कि यार ठीक है ना, जो सोच रहे हैं, जो एक बंदा सोच रहा है यही सारा group सोच रहा होगा। इस कारण से कई बार हम उससे काउंटर नहीं करते हैं, और काउंटर नहीं करने के कारण कई बार हमें ऐसा लगता है कि नहीं यार ये चीज़ गलत है, बट ठीक है ना यार, group बोल रही है तो सही होगा, राइट। और उस कारण से, या फिर अगर मैं बीच में बोलूंगा या अगर मैं इसको मना करूंगा या इसके बीच में मैं अपना नेगेटिव पॉइंट डालूंगा तो शायद ये थोड़ा सा हमारे group की कोहेसिवनेस में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। ये जो थॉट प्रोसेस है कि एक बंदे जो, एक बंदा जो सोच रहा है उसका इम्पैक्ट पूरे group में पड़ रहा है और group वाले ये एक एनोनिमसली सोच ले रहे हैं कि यार सबकी सबकी सोच ये इसी तरीके से होगी, और ये लॉन्ग टर्म में जाकर उस group की मोटिव को डेविएट कर देता है, राइट। सो रिलेशनशिप में भी ऐसा होता है क्या कि हमने ये सोच, हम सोच लेते हैं कि नहीं यार जो मैं सोच रहा हूं वो सही है, बाकी जो अगला पार्टनर है वो इस पे कोई मतभेद उसका साथ होगा नहीं मेरा। पार्टनर भी ये सोचता है कि ठीक है ना यार एडजस्ट कर लेते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं। तो ये जो एडजस्टमेंट की बात होती है, जस्ट कि वो कोहेसिवनेस खराब ना हो, वो रिलेशन खराब ना हो, ये धीरे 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 over a longer period of time problem create कर देता है। तो कहीं मैंने इसके बारे में बहुत अच्छी बात सुनी थी कि रिश्ते बनते या टूटते एक दिन में नहीं है, सिर्फ पता एक दिन चलता है। So this is because, this might be because of cohesiveness. So इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं Group Think, जहां पर एक्सट्रीम कोहेसिवनेस आ जाता है। अब अगर Group Think को कम करना है, मिनिमाइज करना है, तो उसके कुछ तरीके हो सकते हैं, जैसे बाहर से किसी को इवेल्युएट करने के लिए बुला लो, कुछ फीडबैक्स भरवा लो जिसमें किसी को पता ना चले कि कौन क्या बोला, हर कोई अपना अपना व्यू पॉइंट्स रखे उसमें बिना टुगेदर मीटिंग किए। क्रिटिकल थिंकिंग या अगेंस्ट द फ्लो को रिवॉर्ड देना, ठीक है, कि जो भी लोग अगेंस्ट द फ्लो बोलेंगे उनको अलग से रिवॉर्ड दिया जाएगा। अलग अलग सेपरेट ग्रुप्स बना दिए जाए, उसी group के सब ग्रुप्स बना दिए जाएं, एक उसके फेवर में बात करे और एक उसके अगेंस्ट में बात करे, सो दैट इवेल्युएट सही तरीके से उसको किया जा सके। ये Group Think को मिनिमाइज करने के कुछ तरीके हो सकते हैं। So that's it for this part. Next part में we'll talk about the types of group. तब तक के लिए कीप स्टडिंग। Thank you.